Hello everyone, welcome to our channel Biographies Cave दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे मेकप आर्टिस्ट की जिनके मेकप के फैन्स बॉर्डर पार भी है चाहे कोई मॉडल हो, एक्ट्रेस हो या कोई आम लड़की सब भी इन से त्यार होने की ख्वाहिश रखती है जी हाँ दोस्तों बात कर रहे हैं पाकिस्तानी फेमस यंगेस मेकप आर्टिस्ट काशीज की यूट्यूब पर पहली बार काशीफ असलम की मुकमल बायग्राफी आपको सिर्फ हमारे चैनल बायग्राफी स्केव पर ही मिलेगी हम अपनी आज की इस वीडियो में आपको काशीफ असलम की मुकमल बायग्राफी के बारे में बताएंगे हम आपको बताएंगे कि इन्होंने कैसे अपने कैरियर का आगास किया इन्होंने मेकप की दुनिया में कदम कैसे रखा इनकी फैमिली में कौन कौन है इनकी शादी किस्से हुई? इन्होंने इतनी छोटी सी उमर में इतना भड़ा मुकाम कैसे हासिल कर लिया? और वो कौन सी इंडियन एक्ट्रेस हैं जिन्होंने काशिस से त्यार होने की ख़वारी जाहर की? इन सब बातों की डिटेल्स आपको मिलेगी हमारी इस वीडियो में तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लास तक जरूर देखिएगा क्योंकि वीडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाली है तो चलें वीडियो को स्टार्ट करते हैं इनका पूरा नाम मुहम्मद काशिफ है लेकिन इन्हें ज्यादा तर काशिफ असलम के नाम से जाना जाता है इनका जनम 16 जुलाई 1988 को कराची में हुआ और साल 2023 के हिसाब से ये इस वक 35 येर्स के हो चुके हैं ये प्रोफेशन से एक फेमस मेकप आर्टिस्ट और सोशल मीडिया इंफ्लेंसर हैं इन्होंने बहुत ही चोटी सी उम्र में मेकप का आगास किया और जल्द ही एक बहुत बड़ा ब्रैंड बन गए इनके मेकप स्किल्स की कोई भी बॉंडरिज नहीं है इन्होंने महस 15 साल की उम्र में अपने कैरियर का आगास ऐसा हैर एक्सपर्ट किया और वक्त के साथ साथ इन्हें हैर स्टाइलिंग, कटिंग और हैर कलर में इंटरस्ट बढ़ने लगा और जल्द ही ये इनका पैशन भी बन गया फिर इन्होंने ऐसा मेकप आर्टिस्ट काम शुरू किया काशिफ ने अपने एक इंटर्वे में बताया कि उन्होंने इस मकाम तक पहुंचने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत की वो टीवी चैनल्स, मौर्निंग शोस और फैशन वी के लिए बैक स्टेज मेकप और हैर स्टाइलिंग किया करते थे वो काफी रातों तक बगएर सोय मसलसल मेहनत करते थे फिर उन्होंने आगे बढ़ने का सोचा और अपना खुद का एक स्लोन बनाया जिसका नाम काशीज ब्यूटी स्लोन है जो के कराची में मजूद है और अब इनका ये स्लोन पुरी दुनिया में बहुत ज़्यादा फेमस है और काशीज एक ब्रैंड बन चुका है काशीफ असनम एक मल्टी टैलेंटीड मेकप आर्टिस्ट है चाहे शादी हो मंगनी या कोई भी और इवेंट सब लड़किया काशीज से ही त्यार होना चाहती है हर लड़की काशीज से त्यार होकर फखर में हिसूस करती है काशीज ब्यूटी स्लोन की एक ब्रांच लहौर में भी है आपको बता दें कि काशीज फसलम ने अभी तक शादी नहीं की और ये अभी तक सिंगल है और इनका शादी करने का फिलहाल कोई भी एरादा नहीं है काशीज के मेकप के इलावा इन्होंने और भी बहुत से बिजनस टार्ट किये हैं जैसे काशीज जूलरी, काशीज वेडिंग ड्रेस और इनकी एक्स्टेंशन्स बहुत ज्यादा पॉपुलर हैं इनकी बहुत सी वर्क्शॉप्स भी होती हैं जिसमें काशीज फसलम खुच जाकर अपने स्टूदेंट्स को मेकप सिखाते हैं और मेकप करने के युनिक टिप्स भी उनके साथ शेयर करते हैं पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री और ड्रामा इंडस्ट्री की हर फेमस स्लेबरिटी काशीज से ही त्यार होती है आपको बिताते चलें के काशीज का जादू तो इंडिया में भी चल चुका है बहुत सी इंडियन स्लेबरिटी जैसी हैं जो के काशीज से त्यार होने के ख्वाहिश रखती है चलें आपको दिखाते हैं वो एक्ट्रिस जो काशीज से त्यार हुई दोस्तो इंडियन फेमेस एक्ट्रिस शिवेता तिवारी जिनने कौन नहीं जानता इन्होंने स्ट्रापलस के मश्हूर ड्रामा कसोटी जिन्दगी के में एहम करदारदा किया था ये भी काशीज की बहुत बड़ी फैन निकली और इन्होंने भी ये ख्वाहिश जाहर की कि वो काशीज से त्यार होना चाहती है जिस पर काशीफ असलम ने उन्हें त्यार किया और श्वैता तिवारी ने अपना फीडबेक अपने फैन्स के साथ शेयर किया चले आपके साथ शेयर करते हैं तो दोस्तों आपको काशीज का मेकप कैसा लगता है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा और ये थी काशीफ असलम की मुकमल बायग्राफी उमीद करती हो आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है और आप भी काशीज के मेकप के फैन है तो हमारी इस वीडियो को लाइक कर दें और इसे के साथ ही हमारे चैनल बायग्राफीज केव को सब्सक्राइब भी कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताके हमारी हर नई आनी मेली वीडियो का नोटिफकेशन आपको जल से जल मिल सके